नमस्कार दोस्तों, प्रोपर्टी में करना चाहते हैं निवेश, आवासीय, कोमर्शियल या प्लॉट में से कौन सा होगा बेहतर, इसके लिए जानते हैं इस वीडियो में बेहतरीन रिजल्ट। प्रॉपर्टी में निवेश करना वैसे तो सबसे सुरक्षित और ज्यादा रिटर्न वाला विकल्प माना जाता है, लेकिन जब आप प्रॉपर्टी का नाम लेते हैं तो सामने चार तरह की तस्वीर निकलकर सामने आती है। वो तस्वीर कौन-कौन सी है, इसी में जानते हैं वीडियो में। इसमें आवासीय और कोमर्शियल प्रॉपर्टी के साथ प्लॉट भी शामिल है। अब इनमें से आपके लिए कौन सा बेहतर होगा वो विस्तार से जानते हैं, इसके लिए वीडियो को देखिए। निवेश के लिहाज से प्रॉपर्टी में पैसे लगाना हमेशा फायदेमंद होता है, लेकिन जब हम प्रॉपर्टी की बात करते हैं तो हमारे सामने चार विकल्प उभर कर आते हैं। इसमें हाउसिंग, रिटेल, हॉस्पिटैलिटी और कोमर्शियल प्रॉपर्टी शामिल है। एक अनुमान के मुताबिक भारत का प्रॉपर्टी बिजनेस 2030 तक 10 खरब डॉलर का हो जाएगा, जो कुल जीडीपी का करीब 20% हिस्सा होगा। इतना ही नहीं, अगर हम आप भी प्रॉपर्टी में पैसा लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो आज हम बताने जा रहे हैं आपको इसके फायदे। अपार्टमेंट के लिए ये शहर है बेहतर। अगर आप अपार्टमेंट या आवासीय मकान खरीदना चाहते हैं तो देश के 8 प्रमुख रियल एस्टेट बाजारों का रुख कर सकते हैं। इसमें दिल्ली, एनसीआर, मुंबई, पुणे, बेंगलुरु, हैदराबाद, चेन्नई, कोलकाता और अहमदाबाद है, जहां लोग आमतौर पर प्लाट की तुलना में अपार्टमेंट खरीदना ज्यादा पसंद करते हैं क्योंकि यहाँ जगह नहीं है। अपार्टमेंट की लोकप्रियता के पीछे सबसे बड़ा कारण सुरक्षा सुविधा जैसे power backup, car parking, club, gym, swimming pool और गार्डन एरिया आदि होती है। ये सुविधाओं के लिए अपार्टमेंट ज्यादा बेहतर है। अब प्लाट में तेजी से बढ़ रहा है निवेश सबसे बड़ा मुद्दा है। वर्तमान और ऐतिहासिक रुझानों से पता चलता है कि 8 प्रमुख रियल एस्टेट बाजारों में रेजिडेंशियल प्लाटों की उच्च मांग के बावजूद प्लाट ने आवासीय संपत्ति की तुलना में अधिक रिटर्न दिया है। सबसे बड़ा रिजल्ट निकल के सामने आया है। दरअसल लैंड को सक्रिय प्रबंधन या रखरखाव की जरूरत नहीं होती है और बढ़ते बाजार में जमीन हमेशा अच्छा प्रदर्शन करती है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन में भविष्य में के किसी भी विकास के लिए लैंड की ही जरूरत होती है। अब कोमर्शियल प्रॉपर्टी की सबसे ज्यादा मांग रही है। इसका कारण रियल एस्टेट की हालिया रिपोर्ट के अनुसार जुलाई सितंबर 2021 के बीच ऑफिस स्पेस ऑब्जर्वेशन और 1.2 करोड़ वर्ग फुट पर रहा, जो पिछले वर्ष की तुलना में 168% से अधिक है। ये बेहतर रिजल्ट है। साल 2022 के अंत तक उम्मीद की जा रही है कि commercial real estate investment office को वर्किंग स्पेस और सस्ती दुकानों पर केंद्रित हो जाएगा। इसमें पूरी संपत्ति के बजाय एक हिस्से में विशेष का विकल्प मिलता है जो अच्छा रिटर्न भी देता है।
अब किस सेक्टर ने दिया सबसे ज्यादा रिटर्न, इसके बारे में हम बताते हैं। आरईए इंडिया के हालिया रिसर्च के अनुसार प्लाट्स ने भारत में सबसे ज्यादा रिटर्न दिया है। ये रिजल्ट बहुत ज्यादा बेहतरीन है। देश के आठ प्रमुख शहरों में आवासीय प्लाट ने जहां 2015 से सालाना सात फीसदी की वृद्धि दर्ज की है, वहीं अपार्टमेंट को महज दो फीसदी का रिटर्न मिला है। तो इसलिए प्लाट सबसे बेहतर रिजल्ट देने वाले हुए हैं और प्लाट की वैल्यू ज्यादा है रिजल्ट के मामले में। प्लाट के मामले में आपको ज्यादा रखरखाव की जरूरत नहीं होती और यह छोटी राशि के निवेश से भी प्राप्त किया जा सकता है। इसमें कोई ज्यादा इन्वेस्टमेंट भी नहीं होता है। प्लाट बेहतरीन रिजल्ट के साथ अच्छे रिजल्ट दे मिलते हैं इसमें। लिहाजा ये स्पष्ट है कि अपार्टमेंट या कॉमर्शियल प्रॉपर्टीज की तुलना में प्लाट ज़्यादा रिटर्न देते हैं और अभी तक भी प्लाट ने ज़्यादा ही रिटर्न दिए हैं जो देखा गया रिजल्ट। इस वीडियो को हम यहीं समाप्त कर रहे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप अपना कमेंट जरूर करें, चैनल को जरूर Subscribe करें और जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने मित्रों को जरूर शेयर करें।